स्वामी नाराण हरे वच्चिन्नाम्रत गडडा प्रचम प्रक्रणनू छेतालिस्मू आकाश्णी उत्पत्ती अनेलाईनू स्वामी नाराण हरे संवत अराडसोने छोंतेरना महासुधी एकादशीने दिवस साजने समय श्रीजी वाराच श्रीगडडा मज्य दादा खाचरना दर्बार माँ श्री वासुधेव नाराण ना मंदिरनी समीपे ओटा उपर दक्षिना दे मुखारविन दे विराज मानता ने धौरो खेस पेरे होतो ने धौरी चादर उड़ी हती ने माथे धौरी पाक बादी हती ने पोताना मुखार विन्नियागर मुनीनी सभा तथा देश देशना अरिवक्तनी सभा भराहिने बैटी हती ते समे भट महेश्वर नामे विदांती ब्राह्मन हतो तेने श्रीजी महाराद ने प्रश्न पुछिऊंजी समाधी ने विशी सर्वे लीन थाई छे त्यारे आकाश केविरी ते लीन थाई छे पछिशी श्रीजी महाराद बोल्या जे आकाश नू रूप हमे रुडे प्रकारे करिये ते तमे सर्वे सावधान तेने सांबरो जे आकाश ते अवकाश ने कहिई अने जे जे पदार्त रहाचे ते अवकाश माज रहाचे अने ते पदार्त माँ पणाकाश व्यापीने रहाचे अने एवकोई पदार्त नती जे जे जेने विशे आकाश ना होई केम जे रुथ्वीनी एक रज अती जिनी होई तेने विशे पण आकाश छे अने ते एक रजना कोटान कोटी कटका करिये तो पण तेने विशे आकाश छे माटे आकाश ने द्रश्टिये जयरे जोईये ते आरे प्रुथ्वियादिक चार्भूत देखाता नती एकलो आकाश देखाई छे ते आकाश सर्वनों आधार छे अने स्थूल सुक्ष्म अने कारण ये जे त्रण शरीर ते आकाश ने विशे छे अने आ ब्रम्मान्ड चे ते पाण आकाश ने विशे रहूंचे अने ब्रह्माडनु काराण जे प्रकृती अने पुरुष ते पन आकाश ने विशे छे एवो जे आकाश ते प्रकृती पुरुष अने तेनु कारिय पिंड ब्रह्माड ते सर्वने मही पन रयो छे ने सर्वनों आधार तेने बहर पन रयो छे एवो जे आकाश ते तो सुशूप्ती ने विशे अत्वा समाधी ने विशे लिन्थतो नती अने कोई कहशे जे आकाश आदीक पंजबुद तो तमुगुणती उब्ज्या छे ते आकाश पुरुष औने प्रकृती नों आधार क्याम क्यावाई ने सर्वमाँ व्यापक क्याम क्यावाई तो एनों उत्तर एछे जी प्रकृती माँ जो अवकाश रूप आकाश ना होई तो जेम रुक्ष माथी फर पुष्पादीक बार निसरे छे अने जेम गाईना पेट माथी वाचडू बार निसरे छे तेम प्रकृती माथी महत्तत्व निसरे छे ती क्याम निसरे माटे प्रकृती ने विशे आकाश रहोँ छे अने महत्तत्व माथी अहंकार निसरे छे माटे महत्तत्व माँ आकाश रहोँ छे अने अहंकार माथी त्राण गूण निसरे छे माटे अहंकार ने विशे आकाश रहोँ छे अने तमुगुण मती आकाशादीक पंजबूत निसरे चे माटे तमुगुण ने विशे पड़ आकाश रहो चे अने तमुगुण मती जे आकाश निसरे चे ते आकाश तो तमुगुण नों कारिय चे अने विकारवान चे अने सर्वनों अधार जे आकाश चे ते नीर विकारी छे ने अनादी छे अने एवो सरवाधार जे आकाश छे ते आकाश ने ब्रह्म कहिए चिदा आकाश कहिए अने ए आकाश ने विशे पुरूष ने प्रकृती ते संकोच अवस्थाने अने विकास अवस्थाने पामे छे किवी दिते तो ज्यारे पुरूष प्रकृती सामू जुवे छे त्यारे जेम स्त्री पुरूष तकी संताननी उत्पत्ती थायए छे तेम पुरूष जे पती अने प्रकृती रूप जे स्त्री ते थकी महत्तत्वादिक संतानु त्पन्न थायए छे एवी रिते जे प्रकुती ते 24 सत्व रुपे ने पिंड ब्रंबान रुपे थाई छे ए प्रकुतीनी विकास अवस्था छे अने जेटला प्रकुतीना कारिय छे तेने विशे पुरुष ओतानी शक्तिये करीने व्यापक पने रहे छे ते पुरुष नी विकास अवस्था छे अने ज्यारे कारेकरीने प्रकुतीनों कारिय सर्वनाश पामी जाई छे अने प्रकुती पन पुरुष ना अंगमा लेंजे विरह छे ए प्रकुतीनी संकोच अवस्था छे अने पुरुष पन प्रकुतीना कारिय सर्वनाश पाम्या त्यारे पोताने स्वरुपे रहो ए पुरुष नी संकोच अवस्था छे जेम काचबो छे त्यारे विकास ने पामे छे त्यारे पोताना अंग सर्वे बाहर काडे छे अने जेरे संकोच ने पामे छे त्यारे सर्वे पोताना अंग तानी ले छे ते रूंड मूंड थाई रहे छे, तेम पुरुष प्रकुरूतिनी संकोच विकास अवस्सा छे, अने इप्रकुरूति ने प्रकुरूतिना कारियने विशे अन्वय व्यतिरेक पणू पुरुष्णुच छे, पंड सर्वनू आधार वोचिदाकाश देनू नती, केम जी जी स सर्वाद्यार होए, के कोण थकी वितिरेक होए, के तो सदा सर्वमा रहोच होए, अने आ ब्रह्मांड चे, ते अने चारे कोरे, लुकालोक परवत चे, ते घड़नी पैटे रहोचे, अने ते लुकालोक नी बहार ते अलोक चे, अने ते अलोक थी पर सबता आवरण चे, अने ते थी पर एकलू अंधारू चे, अने ते अंधारा थी पर प्रकाश छे, ते प्रकाश ने चिदाकाश कई ये, तेमज उच्चू पन ड्रमलोक सुधी क्यावाई, अने ते अनी पर सबता आवरण चे, अने ते आवरण ने पार अंधकार चे, अने अंधकार ने पार प्रकाश छे, ते प्रकाश ने चिदाकाश कई ये, अने तेमज पर सबता पातार सुधी क्यावाई, अने ते थी हेठा सबता आवरण चे, अने ते थी हेठो अंधकार चे, ते थी हेठो प्रकाश चे, ते प्रकाश ने चिदाकाश कई ये, एवी रिते ब्रह्मांडनी चारे पासे चिदाकास छे औने ब्रह्मांडनी मही पन छे औने एवो जे ए सर्वाधार आकास छे तेने आकारे जेनी द्रस्टी वर्तती होए तेने दहर विद्या कई ये औने अक्षी विद्या आदिक गणिक प्रकारनी ब्रह्म विद्या कई छे ते महेली एपन एक भ्रमविद्या छे अने ये चिदाकाश छे ते अती प्रकाश वान छे अने ते चिदाकाश अनादी छे अने तेनी उत्पत्ती विनाश नथी अने जे आकाश ने उत्पत्ती अने विनाश करो छे ते आकाश तो तमोगुणनू कारिया छे अने अंदकार रूप छे तेनी लिन्ता थाई छे पन सर्वनू आधार एवो जी चिदाकाश तेनी तो लिन्ता थती नथी एवी जी ते तमारा प्रश्ण उत्तर करो अवे तेम्म कोईने शंकार है होय तो पूछो पची ते विदान्ती ब्रह्म तथा सर्व हरिजन बोल्याजी हवे कोईने लेश मात्र संश है नथी इती वच्यनना म्रतं एवी जी ते गटिडा प्रशं प्रक्रण नुँँँँच्रेय शंताली सुवत नम्रज्यते थ conhe स्वामिनानारे स्वामिय वाद करीजे मुमुक्षु छे ते नेत्र ने ठेकाने छे ने समागम छे ते सुर्य ने ठेकाने छे सुर्य होई तो नेत्रे देखाए ने गमे वो संसकार होई तो पन समागम मिना तड़ी जाए ने समागम होग ने संसकार नहोग तो पंधाय माटे क्रिय मान बढ़वान छे स्वामि नानारे स्वामि वात करीजे संसार मां चौट्या मिना तो रह्वाएज नहीं पन जो सारा सादुनो निरंतर समाचम राखे तो उखडायं निकर चौटी जवाय स्वामिनानहरे स्वामिय वात करीजे विशयनों संबंध थया मोर तो बक्रानी पेठे बिवूं ने सबंध थई जाय तो त्यां सीथावूं स्वामिनानहरे स्वामिय वात करीजे जीवनों स्वभाव बद्ध थे त्यागी मां बंधाय ने ग्रहस्त मां बंधाय ने पदार्थ मां बंधाय ने देश मांने गाम मां बंधाय ने आसन मां बंधाय ने ज्यां एक ठेकाने रहे त्या मंधाय ने नाज्यात मां बंधाय एव स्वामिनान हरे स्वामिय वात करीजे विशयने मारगे आंदड़ा थाओं बेरा थाओं लुला थाओं एम थाओं पणा सक्त न थाओं स्वामिनान हरे स्वामिय वात करीजे आप ब्रह्मान ना सर्व जिवने खवरावों ते करता एक बगवदी ने जमारवो ए अधीक छे स्वामिय वाद करी जे खट्रसमा रया ने जलेवीमा गया ते शूं जे टाड़ी अगनी एवा विशे भूंडा छे स्वामिय नानरे स्वामिय वाद करी जे महाराज केता जे हरी भक्त कोई रीते सुख्या थाता नथी ते जो रूप्या पिये तो दर्शन करवा नवरा थाता नथी ने गरिब राखिये तो कैशे जे बातू नमडे शूं दर्शने जेए माटे बेवा ते जीव भगवान ने भसता नथी तीह सारू चार उपाय करिएची ते साम जे वातू करिएची ने दाम जे वगवान आपिएची ने बेदी जे सर्वे खोटू कईएची ने दंड जे जम्पुरीना धुख देखाड़ियेची एम करियेची स्वामि राणρι स्वामि वाद करीजे सत्चंग मां केटलाख मुक्त चे त्यमां केटलाख भेद छे त्यमां केटलाख मुक्त तो मंदीर मेडियों ने धर्मशला करावें बवा छे ने केटलाख तो द्रवबिनु उपार्जन करेएवा होई, ने किटलाग गाम गरास करेएवा होई, ये सर्वब्रकार ना मुकत तो घणाए, पन आवा मुकत थोढा, जे उपास ना आगन्या, ने ग्छण ए त्रणवाद प्रवर्तावे, पन माल तो ए त्रणवादं माजुचे, ने धर् ने बीजू पन उपार जन ए त्रण वात नू मुख्य पनू राखे तो सेजे थाए, पन ती प्रवर्ता वेवा मुख्त थोड़ा, पन माल तो एमाज छे, ने आ वात वारे वारे विचारी विचारी ने निर्धार करियो छे ते कयो। स्वामी नारे स्वामी वात करीजे, मोटा साधू साथे जीव बांध्यो होई, ने तेने कोई देशकार लागे, ने सत्चंग माथी जावू पडे यू होई, तो पन तेनू प्राहश्चित करवानू ए संत पोताने माथे ले, अथवा एने प्राहश्चित करवानू बढ़ा अथवा चिल्ली वारे एने रोक ब्रेरीने पाणू सत्चंग मारा आखे, पन एने जावा दे नहीं।